आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ दीपक बदोरिया 36 गर्मे राशनी दुकानों को तरंगे के रंग में रंगने की सरकार की खोशिश के बाद सियासत अब गर्मा गई है धान खरीदी को लेकर चल रहे जंग के बीच अब एक बार फिट से कॉंग्रेस और बीजेपी में तकरार शुरू हो गई है बीजेपी ने राशन की दुकानों पर सियासत करने का आरोप लगाया बीजेपी का खहना है कि भूपेश सरकार राशन की दुकानों का कॉंग्रेसी करण कर रही है पूर्व सीम रमन सिंग ने कहा कि तस्वीर और रंग बदलने से जनता का कोई भला नहीं होगा वहीं सक्ता पक्षन बीजेपी के आरोपो को सिरे से खारिश कर दिया है इसी मुद्धे पर हम चचा करेंगे खास पेशकर तरंगे पर तकरार में सरकार के इस फैसले पर बीजेपी ने विरोध चता आया है उनका कहना है कि फोटो या रंग बदलने से जनता का दिल नहीं जीता जा सकता कोई कॉंग्रेस का कहना है कि बीजेपी अपने शासनकाल में कस्वीरत तक लगाती थी शत्तिस गड़ में राशम की दुकाने अब नए ट्रेवर में नज़र आएंगी सभी राशत दुकाने चरंगे के रंग में हो और CCTV भी लगाई जाएं जिससे गड़बडी रोकी जा सके खातिम अंतरी अमर्चीव भगत के नियदेश के बाद सबी कलेक्टरों को मौडल का प्रारूप भेजा किया है सुराज एक्षपेस से बाचीत में पूर्व मुख्यमंतरी रमाई सिंग ने कहा है कि सारजनिक वित्रण प्रिलाली की विवस्ता को कॉंग्रेसी करण करने की कोशिश की जा रही है सरकार के इस फैसले से गलत संदेश जाता है पार्टी के साथ जोड़ने का हर इस तरफ पर भिरोद किया जाएगा वह नेता प्रतिपाक्षव धर्मलाल कोशिक ने कहा सरकार के कामकाज की पहचान काम से होनी चाईए फोटो लगाने से या रंग डोगन करने से पहचान नहीं होती है जो आम आजमी के लिए राशन के वैसा करता है उसको पहले इनोंने राशन के कार्ड में अपने नाम और फोटो छपा है अब फोटो के साथ साथ धुकानों को तीन रंग से रंग रहे तो एक प्रकार से कांग्रिसी करन करने का प्रयास है और यह संदेश गलत संदेश जाता है कि सार्जेनिक वितर प्लाणिक को सरकार और पार्टी के साथ जोड़े पहचान एक्चल पर कार्ड से होनी चाहिए और कारिसे आदमी की पहचान बनती है, सरकार की पहचान बनती है किवल फोटो लगाने से, कलर करने से वो पहचान नहीं बनेगे और जिस प्रकार ये कार कर रहे हैं मुझे लगता है कि उल्टा लोग हसे के पात्र बना रहे हैं ये सरकार अपने रंग में रंगना चाहती है, रंग तो हिरदय से रंगना चाहोगे तो रंगेगे, आप पालिस करके रंग नहीं सकते इधर सरकार के वरिष्ट मंत्री रविंदर चौबी ने कहा है कि बीजेपी को इस बात पर आपत्ती नहीं होनी चाहिए जब बीजेपी की सरकार थी, तो सरकारी योजनाओं में तस्वीरे लगा जाती थी मुझे लगता है कि उनको आपत्ती नहीं करना चाहिए उन्होंने तो सास की भौनों के, सास की वाहनों के, अलग-अलग जो सरकार के कारका में इवन रासन कार और घरों के जो पट्टे थे उसमें भी अपने ततकालिन मुख्यमंत्री के खुबसूरत चेहरे के साथ दोरंगा कर करके उन्होंने सारे पट्टे बाटे थे अब तिरंगे से उनको क्यों आपत्ती ये सारा देश समझता है धान खरिदी पर तनातनी की बीच अब तिरंगे को लेकर बीजेपी और कॉंग्रेस आमने सामने है सरकार के इस थैसले को बीजेपी विधान सबात स्वीप कालिन सत्र में भी उठाने की त्यारी कर रही है राइपुर से आशिश्टी बारी की रिपो और आपको बताता है कि चत्तर गवर राशन दुकान है को तिरंगे के रंग में रंगने को लेकर अब सफतापक्ष और विपक्ष आमने सामने आ कए है इस पर सियासत शुरू हो कई है वैसे ही देखा जाए सफतापक्ष विपक्ष में धान खरीदी को लेकर वैसे बवाल मचा हुआ था अब एक नया बबाल भी शुरू हो किया यह है रंगरोगन को लेकर जो वहाँ पर राशन की दुकाने हैं उन्हें कॉंग्रेस तिरंगे से रगना चाहती है पर बीजेपी इसका अजरोध कर रही है और कहा जा रहा है कि इसका कॉंग्रेसी करण किया जा रहा है धान खरीदी को लेकर चल रही जोंग के बीच अब एक बार फिर से कॉंग्रेस और बीजेपी की तकरार खुल कर सामने आई है बीजेपी ने राशन की दुकानों पर सियासत करने का आरोब कॉंग्रेस पर लगाया है बीजेपी का कहना है कि भूपेश सरकार राशन की दुकानों का कॉंग्रेसी करण कर रही है और साथी साथ उन्होंने ये भी कहा कि तज़वी और रंग बदलने से जनता का कोई भला नहीं होगा वहीं सक्ता पक्षन बीजेपी के सभी आरोपों को सिरे से खालिच किया है और इसी मुद्दे पर आपको बता दे कि कॉंग्रेस ने भी पलटबार किया और कहा कि जब उनकी सरकार थी तो सभी सरकार योजनाओ में मुख्यमंत्री की फोटो लगा करती थी तो आज बीजेपी को क्यों बुरा लग रहा है आपको बता दे कि सरकार के इस फैसले पर बीजेपी ने कड़ा धुरुच होताया है और उनका कहना है कि फोटो या रंग बदलने से दिल नहीं जीता जा सकता और अब यह मुद्दा लगातार गर्माता जा रहा है कि आखर कॉंग्रेस क्यों करना चाहती है तिरंगे के रंग से इन दुकानों को क्यों रगना चाहती है और रंगना बेचाती है तो बीजेपी को आखर इससे दिक्कत क्या है क्या तिरंगे से उन दुकानों को रंगना है राशन की दुकानों का कॉंग्रेसी करड़ का भी मुद्धा लगातार गर्माता जा रहा है कि आखिर ऐसी क्या वज़ा है जिसके कारड़ कॉंग्रेसी जो है उसका दुकान है जो राशन की दुकान है उनका कलर बदल कर तिरंगे में करना चाते है हाला कि इसके साथ भी उनमें कैमरा भी लगाया जा रहा है, जिससे जो भी गड़बड़ी होती है, उसकी मॉनिटरिंग की जा सके, अब इसके पीछे की महंचा क्या है, ये जानना बहुत ज़रूरी है. और इसी मुद्यपार चर्चा करने के लिए रायपूर स्टूडियो में हमारे साथ मौचूद है, नरेश गुपता जी हैं, जो भाजपा प्रवक्ता हैं, और उचिस सामाजी है, सामाजी कारिकरता और प्रफुल पारजी हैं, जो कि बरश्ट पत्रकार हैं, आप तीनों लोग से अगर उन राशन के दुकानों को रंगा जा रहा है, तो इसमें कॉंग्रिसी करण कैसे हुआ? देखिये, ये जनता को दिख्भ्रमित करने का प्रयास कर रही है, ये राजनितिक दल शिर्फ अपने राजनितिक फायदे के रास्ट को भी दाव में लगाती हैं, आपको बता दूँ, एक छोटा सा एक्जम्पल इस पर भी बात में चल्शा करूँगा, आप जो एक बहुत बड़ा इशू था, जन्यावले बाग जो इसमारक था, उस इसमारक में 19 से इंकांबे में आया, इस इसमारक के अध्यच को होंगे, कांग्रेस के राश्टी अध्यच इसके पदेन अध्यच होंगे, ये इस राजनितिक दल का चरित्र है, जो हर सिस्टम का उप्योग सिफ अपनी राजनितिक फायदे के लिए करना चाहते हैं, जदि आपको अवशकता है, राशन कार्डों की दुकानों का, तो राशन कार्डों के दुकानों पर आप फ्लेक कोड के तहट राश्टी धज लगाएं, राश्टी धज बनाके रखें, आप कांग्रेस के कलर से मिलते ह लिए सारा कुछ कर रहे हैं और इहें कोई लेना देना नहीं है आप इस बात के कांग्रेस के लोग इस बात की इस परस्टी करम दें कि जलिया वाला बात प्रस्ट पर क्यों ऐसा किया गया था बुद्धा है यहां मुद्धा है यहां मुद्धा है तिरंगा या तिरंगे के ब तरहां है पैले राशं कार्ट राषय करेने थैं उससे बता रहे पाहले राशान कार्ट जो बने हुए थे राशान कार्ड नहीं नहीं यहां आपने लाखों करोड़े रुपया राशन काल बनाया सिर्फ मंत्री के फोटो लगाने थे उसने शिर्फ साच की ढनका उपियों गलत कर रहे जाताँ नरे जी जो मंत्री स्वाविजी ने कहा कि जब आपकी सरकार थी तब आपके द्वारा जो सरकारी योजनाएं थी उनमें खुब कमल का फूल और मुख्यमंतरी की फोटो लगा करती थी यहां या ना का जबाब दीचे का कि देखिए कता ही नहीं लगा करती थी कमल के फूल साज की किसी भी योजना में कमल का फूल कहीं नहीं लगा हुआ है अच्छा मतलब आप यह कह रहे हैं कि ना मुख्यमंतरी की फोटो आप क्या बात कर रहे हैं सरकार कोई भी हो आप होडिंग्स देखो सरकार की योजनाएं देखो उनके पैम्पलेट देखो हर चेके फोटो लगी होती आप कह रहे हो कि फोटो लगी नहीं थी यहां यहां पर आप जो बात कर रहे हैं तो मैंने उसका जवाब दिया किसी भी शाष्की योजनाव में कमल का फोटो नहीं लगा हुआ था हैं अगर उनों ने राश्न में लगा हुआ लगा लिए ऊप राश्व और राश्व जो नहीं बना लोरड के आप दोटिए सब्सक्राइब की सब्सक्राइब दोसे एक ऋचनता को कोई लेना दिना नहीं है कर अपको के कुछ अचैके सवाल पूछ रहे हैं गर्या डंको कॉमले सब्सक्राइए लेकिंड सब्सक्राइब करें दो ड renewed नहीं है क्वाड़र दीज अिया उग्साटा जाए आपके घद बिल्कुर नहीं आएगा वह पार्टी का निन्ना है जब कॉंग्रेस परखता है तो आप नहीं हाते है तो इससे पूछा जाए आपके सारे आप पूछा है क्यों आप ऐसा कर रहे हैं तुछ जाब देले हैं हम आपके जवाद के इस इपाक नहीं रखती है जब पारे जी अपको बग दिया पर वक्ता है यह उनी तो एक सवाल बंता है कि आखिर जो पार्टी ये कहती है कि हम करने में विलीब रखते हैं तो आखिर वो दर्शाना क्या चाहती है इस तरंगे की रंग में रंगर के इन कि यह जो मुद्दा है मुझे इसका तो कोई सीर पैर नजर नहीं आता कि अगर कोई एक रंग से कोई एक योजना है उसमें कोई रंग रंग दिया अब तिरंगा तो है नहीं तीन रंग चुंकि पार्टी कॉंग्रेस का जो जंडा है उसमें अगर पंजा थाब भी होता द्सवा यहां कोई एक अगरता था नहीं सिर प्रहलि ने बारें अआफ रहा तकाao है और रावाद यहां ज़ो जो इनिए यॉच्य कोई तो को इता नहीं सुट वैंता है और धyn्च कार्णाह यह जो भाग एधिशकान धुपते हैं उन कार्ड ही भगवा और हरा होता घृ म तो ये बात है, ये तो political बात है, इसमें मेरा कहने का मतलब यह है, अब देखिए अब उत्तर प्रदेश में योगी जी ने कई सरकारी मार्तों को भगवा रंग कर दिया, तो ये रंग दें से क्या होता है, राशन कार्ड की दुकानों का, राशन की दुकानों का कलर क्या है, इ थी ठीकया कर लें दुकानों से करने की जहां आ याफ रही हैं जननता मूर्क नहीं है जननता बहुत समय हो गया उनकी नियत राशक देने की नहीं है इसका प्रणा बहुत पहले ही देख चुके है उचे शर्मा जी जिस तरीके से यह राजनी की चल रही है बिल्कुल अभी प्रफुर्श ने कहा ना हाथ है ना पैर है इस चीज का कि आखर क जो मुद्दे नहीं है पता नहीं बीजेपी के पास या क्या बज़े है कि सिर्फ कलर को लेकर इस तरीके से जननता के मुद्दे उठाई ये ना पहरा पाए वह आज तिरंगे पर यहां पर पब्लिक के सामने मात्पूर चैनल पर पब्लिक फोरम पर बोल रहा है तिरंगे के चीज़े सवाल ले उठता है कि आज भाजपा के पास कुछ लगता है मुझे कुछ काम करने को रह नहीं गया एक पुरानी छोटी सी कावत है मारलिस तो मारलिस धक्का के नो देली तो जो हम को चुनाओं मारे इतना है उससे कोई दिक्ट कर दी लेकिंग के जिए तब उनको बहस करना है तो धक्के पर बहस हो रही है यह मैं देख रहा हूँ आप रासन मिल निरह है कि नहीं वो देखिये आप वहां पे सुरक्षा है क कि नहीं वो देखिए तो वो विरोध नहीं है कलर के विरोध है और जूड बोल रहा है अनरेज गुपता जी बिलकुल क्या लैपटाप में अजी इनका फोटो नहीं था माक के मुख्यमंदरी का जो टैप आटे के उस पर फोटो नहीं है इनका क्या क्लर के अज़िए नरेजी अज़िए नहीं पर जिया आप एक शी बताई आप ने वह बी चाहे जनता इनकी सुनती नहीं आपके चैनल के मादव से साहथ कुछ लोग सुने इनको आप जूटा प्रचारित करते उसको नहीं प्रयाश कर दाएब आए बहुत है भारती जान उसदी का कलर देखिए प्ण बारती जान उसिदी को देखिए भारती जान उसदी में क्या लुए भाजपां लिखा हुआ है सीधा सीधा बैचे लेकिन यह लोग आप उस लेवल पर आगह है साफ त्य वी चैनल के मादम से जूट बोल रहे हैं कि हमने वैसा नहीं किया आप कि रे साथ की योजणामने कमल का फोटो लगा था एक एग्जेंपल बिजेंगे क्या इनने कांगरेश की फोटो लगा लिए तेरंगे वदुराऌ की जा रही तेका मैंने जवाद दिया आपका पेटेंट कलिरेंगे करीये। आप आरे जी बॉलिंगे जिए एनकर जी बॉलिंगे तब को लंगे तो चाहा नाज कारेयलों एड़ाले आज सुनिए तो सुनने की आदड डालें अब आप सफथा में नहीं है आप अब आदड डालें सुनने की इस सबस्क्राइब को 15 साल इनी रूटका अने लूटा है तरफने बिरोकार से लेकर इनकी किचिन्काबिनेट से लेकर इनके पुर्प्षार आपको बता दें कि जिस तरही के से देखा जाए भाजपा बरवक्ता के द्वारा जो कहा जा रहा है उससे साथ तोर पर भाजपा के खीज नजर आ रही है कि आखिर रंग रोगन से क्या हो जाता है अगर चाती भी है वहाँ की कॉंग्रेश सरकार कि रंग रोगन कर देने से एक भ्रम पहलाया जा सकता है कि जनता का दिल जीता जा सकता है बस राशन ना दिया जाए जनता का रंग रोगन से दिल जीत लिया जाए तो ये कहां तक संब्ध है और इस तरीके से बीजेपी का ऐसे मुद्ध पर इस तरीके से विरोध कर रहा कहां तक सही है ये देखने वाली बात है और जनता इसका टै करेगी क्योंकि जिस तरीके से वो एक तरफ रंडरोब में देख रहे हैं लेकिन वहीं कैमरे भी लगाए जा रहे हैं जो कि इनके सरकार में नहीं हुआ वो नहीं देख रहे हैं कि एक अच्छी पहल भी हो रही है कि उन राशन दुकानों के अंदर कैमरे भी लगाए जा रहे है यानि कि जिससे कोल भी गर्बड़ी की जाती है या जनता के साथ अन्याय होता है तो वो पकड़ में जा सकता है पकड़ाय जा सकता है तो वो कैमरे की बात नहीं कह रही है पर यहां पर बात की जारी है अपनी आप पूरी कर लीजिए जब लोग बोलने तो मत बोलिए का देखे मैंने कता ही नहीं कहा और आपको बड़ा स्पस्ट कर दो मैंने कता ही नहीं कि की दौकर मंठ्री नॉक्टर मेंटाइन सींग कर पूर। शुशना मि नहीं थे यह रहे कि अप को करिया अधिया यह। कि द्वारा लोगों को गुम्रा करने के प्रयास कर रहे हमने कट ही नहीं किया मुख्मंत्री का फोटो नहीं था अभी आप नहीं का फोटो था राश्रितिक दल के फोटो नहीं थे आप मैंने का मुख्मंत्री का फोटो नहीं था मैंने कट ही नहीं कहा बिलकुल अब आप तो अब रही तो मान लिए अब यह तो मान लिए अहीं दिर दीर आप सकता है कि बखवार रंखी पर भी आजाए कोई भी और आप पाथ बता रहे हूं सरकर को को तिरंगे की बात की कैमेरे की बात की हां मैंने नहीं की मैंने लगाया जा रहा है कि पहले हो रही कि नहीं हो रही है वह दोनों ही बात क्या चल रही है कि नहीं ही योजनाय शुरू किने मतलत देखा के नहीं कि लिए हाथ ये बात प्ते नहीं थो किंद की नहीं तो यह कैमरा चोड़ दो जो अगर तरंगे का है तो यह कैसे सिद्ध हो जाएगा कि यह का अप उस पर अशोग चक्र लगा दीजिए ना अशोग चक्र लगा दीजिए हम पर करते हैं तो आफ जोब चक्र नहीं लगाने की नियत बताती है कि वह वह राजडितिक दर्व वह इस राश्चति ज़श्च पो नहीं लाना चाहती है एक सेकंड, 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 एक प्रफुल जिस तरीके से देखा जाए आपने बात तो सुनी लिए एक बात पर सिकी नी रहे पहले कह रहा है कि नहीं मुख्यमंत्री की भी बोटो नहीं थी बाद में आ गया आगे आला के लाइन पर आप कह रहें कि तरंगा वना दो जब तर्क दिया तरंगा क्यों नहीं बन पर बिचीफ कामत करिए इसे बात रखिए ना आप चाहिए री टेक कर लिए अभी मेरा वर्षन रीटेक कर लिए प्रफुल जी वह जोनों लोग बैठे हुए ना भी पुछबा सकता हूं आपसे तो सुन रहे हैं प्रफुल जी जाना चाहूंगा कि जहां पर जनता के कि अब तक कोई उग्रा अंदुल नहीं कि अभी धान को लेकर जिसमें खोदी फसेते थोड़ा ठीके उसके अलाबा कोई बड़ा अंदुल नहीं जनता के लिए क्या इन्हें इस तरीके मुद्दे उठाने चाहिए अपि रंगरोगन की मद्दे उठाने चाहिए और नगर चाहिए गता अरशन का मुक्या होता है और योजना शासंद्र वाम योजनाओं में फोटो लगते थे, उत्र प्रदेश में क्या योगी के फोटो नहीं लगते, तो फोटो लगना लगाना, ये सब कोई इतनी उदार राजनीती अभी नहीं हुई है, ये एक उदारन जो अटल जी ने एक समय दिया था, कि प्रधान मंत्री सड़क योजना क कि इसका नाम कोई राजी उगांदी ग्राम सड़क योजना नहीं होगा, ये प्रधान मंत्री ग्राम सड़क योजना होगी, उसके बाद मुख्य मंत्री ग्राम सड़क योजना पर यहां तक तो लोग नीचे उत्रे, तो ये राजनीती योजनाओं को ये योजना बनाई ज तो कोई बात मी वो उनकी पार्टी का कलर है, जंता ने उनको चुना है, मारती जंता पार्टी की सरकार है। डंप आप लगार जा राहर है, ये विझाल का आफ भाना हो सकता है, तो अब उस पर ये कहना के साभ उसमें आप राष्ट्री धार लगा भी जिए उस में अशुक चक्र लगा भी जिए यह तो कोई बात ही नहीं हुई तो कोई बात ही दुकार उसमें राष्टे धर लगाना यह क्या बात हुई बिल्कुल जी जी तरीके से देखा जाए सामाजी के सरुकार से जुड़े मुद्दे अब गायब होते जा रहे हैं बिल्कुल जी जी तरीके सामाजी के बात हुई जा रहे हैं वह अपने ही लोगों के कामों में इतनी उल्जी हुई है कि उनको सही मुद्दे नजर नहीं आ रहे हैं भारतिय अंता पाटी से जाला तो मुद्दे आज की देट में पदरकार पेपर और एक्टिविस्ट उठा रहे हैं जो उनको सही अभी विपक्ष है नहीं बिखरा हुई है इनकी पाटी है ही अपने अलग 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 गूपों में और अलग अलग वाडों में बटी हुई ह अलग मठका है कोई अलग मठका है कोई अलग संपरदायका है तो वैसी पुरी भारतिय अज़ता पाटी अभी बटी हुई है असल बुद्धों को इतर है यह कि वाकई जो मुद्धे होने चाहिए वो बुद्धे ना उठाते हुए ब्रस्तचार एक बड़ा बुद्धा है तो वस्तचार इसे ने उठा रहा है क्योंकि इनके अपने लोगी सामने आएंगे ठीक दान के मामले में वापास बैक पूट पर आगए क्योंकि इन्होंना भी वादे किये थे तीसरी चीछ कि यह हर चीज गलत साबिस करते हैं मैं बोल रहूं कि आप इसमान योजना का साब भाजपा लिखा हुआ है आप उसको देखिए तो यह जो भी बात कर रहा है कि कलर की या कॉंबिशन की वो बिल्कुल गरत कर रहे है और रंग की बात जैसे पारे सापने का कि रंग की बात है तो आज के परिवेस पर होने ही इने चाहिए आप नियत पर जाईए नीतिय कि क्या नीतिया गलत है कहां चाहिए आप उठाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का जिस तरीके से एक विपक्ष की भूमिका होती है विपक्ष के पास जो मुद्धे होते जणता के उठाने के लिए भाजपा हार के बावजूद भी है विपक्ष में बैठने के बावजूद भी वो जणता के मुद्धे कही ना कहीं से चूख रही है और जो ऐसे मुद्धे ह जिन पर इतनी जादा बहस या फिर उन्हें इतना जादा जोर देके नहीं उठाना चाहिए, उन मुद्दों को उठा रही है, जिससे जनता कहीं न कहीं प्रभाविश जरूर होगी, और बीजेपी की जो चबी है, वो कहीं न कहीं जनता के लिए ठीक नहीं है, हमारी इस खाज उन्हें है, नहीं प्रक ही है, बड़े जरीजेचा के लिएक, कर साफ मैं प्रहीं है, नहींती से बगल चाहिए टरूर मुद्दों को है।